एक घंटे के अंदर में बताइए, समझ गए?
फिर ये कब होगा?
जय हो जय हो शंकरा, आदिदेव शंकरा, तेरे जाप के बिना।
दोस्तों welcome to travel trending और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त रवि। दोस्तों आज हम आए gauri shankar mandir जो chandni chowk में स्थित है और Shivratri के मौके पे एक ऐसा सजा है, मैं अपने साथ साथ आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे दूर दूर से लोग दर्शन करने के लिए आते हैं gauri shankar mandir में और किस तरह से ब्यूटीफुल तरीके से सजाया गया है। चलिए मैं अपने साथ साथ आपको ये दिखाता हूँ मंदिर कितना सुंदर सजाया गया है।
जय हो जय हो शंकरा, आदिदेव शंकरा, तेरे जाप के बिना चले ये सांस किस तरह। मेरा कर्म तू ही जाने, क्या बुरा है क्या भला, तेरे रास्ते पे मैं तो आंख मूंद के चला।
और चलिए दोस्तों एंटर करते हैं gauri shankar mandir के अंदर। और gauri shankar mandir के अंदर एंट्री करने से पहले हमें अपने शूज़ उतारने पड़ेंगे, जो कि जोड़ा घर है। और यहाँ पर हमने अपने शूज़ उतारे। और हाँ दोस्तों, बेल पत्थर और फूल लेना मत भूलिएगा, क्योंकि Shivratri भगवान शिव को सबसे ज़्यादा प्रिय है बेल पत्थर और ये फूल। यहाँ के बाद एंट्री करते हैं मंदिर के अंदर। और जैसा कि यहाँ से दिख रहा है, मंदिर बहुत ही सुंदर सजा है। और देखिए मंदिर की सुंदरता देखते ही बनती है। चलिए अंदर भगवान gauri shankar के दर्शन करने।
तुम तो ऐसे गायब हो गए।
और देखिए जैसा कि लग रहा है कि क्राउड धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। अंदर भी मंदिर बहुत ही ब्यूटीफुल सजाया गया है, फूलों से भी की सजावट बहुत ही सुंदर लग रही है। और बीच में है भगवान gauri shankar.
आप ये भीड़ थोड़ा कम करवा दीजिए, करवा देते हैं एक घंटे के अंदर में बताइए।
इसको करने से नहीं होगा, पेचकस पे ठोकने से भी नहीं होगा।
नहीं हो पाएगा।
और लोग शिवलिंग पर जल चढ़ा रहे हैं। मंदिर बहुत ही सुंदर सजाया गया है। देखिए gauri shankar भगवान के दर्शन करने के बाद हम आगे चलते हैं बाकी भगवानों के दर्शन करने।
और ये देखिए बाबा बजरंगबली की मूर्ति को सजाया जा रहा है। और ये माता शेरावाली। और ये देखिए राम दरबार जो बहुत ही सुंदर सजा हुआ है। अब चलिए दोस्तों, मंदिर की सुंदरता को देखते हुए आगे चलते हैं और भगवान शिव की जो मूर्ति है यानी कि प्रतिमा, प्राचीन प्रतिमा है, उसको देखते हैं। और उसमें साथ में ही नंदी भगवान बैठे हुए हैं। जब भी मंदिर आए आप तो यहाँ से जल का लोटा भरे और जल चढ़ाए। और ये देखिए भगवान शिव की प्रतिमा जो कि बहुत प्राचीन है, साथ में नंदी भगवान। ये प्रतिमा बहुत ही प्राचीन है और बहुत ही सुंदर है। और ये देखिए खाटू श्याम का कीर्तन किया जा रहा है यहाँ पर। और ये लक्ष्मी नारायण भगवान, यहाँ पे भी लक्ष्मी नारायण भगवान है। और ये राधा कृष्ण भगवान की बहुत ही सुंदर प्रतिमा। और ये भगवान शिव का त्रिशूल, ओम और नंदी की प्रतिमा जो कि बहुत ही अट्रैक्टिव है। दोस्तों, शिवरात्रि के पर्व पर gauri shankar mandir बहुत ही अच्छा सजता है और बहुत ही क्राउड होता है, जैसे कि अभी आपने देखा। तो अगर आप इस साइड आए तो एक बार gauri shankar mandir अवश्य आए। इस मंदिर सुंदरता देखकर आपका मन मोह लीजिएगा। दोस्तों, आशा करता हूँ कि ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलता हूँ आपसे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।